तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Harekrishna Barman है और मैं अलीपुरद्वार में रहता हूँ, वेस्ट बंगाल का। और आज जो हम लोग सेशन करेंगे यहाँ पे, वो सेशन ऑलरेडी हर बेनोवियन के लिए ऑलरेडी अच्छा साबित होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग जानेंगे आज ये जो हम लोगों का जितना भी products है और जितना भी नया products ऑलरेडी आया है बेनिफिट कंपनी में, सभी प्रोडक्ट हम लोगों को क्यों यूज करना चाहिए, सभी चीजों के बारे में हम लोग अच्छे तरीके से ऑलरेडी जानेंगे। और सभी लोगों को ऑलरेडी मेरे तरफ से वेलकम मीटिंग में। तो देखिए दोस्तों, आज यहाँ पे जो हेडलाइन लिखा हुआ है वो अच्छे तरीके से, अच्छे तरीके से पढ़िए इसको। Health is your real wealth, यानी कि ये जो हम लोगों का बॉडी, ये जो हम लोगों का शरीर, इसको बोला जाता है हेल्थ, इसको बोला जाता है स्वास्थ्य। तो आज ऑलरेडी गांधी जी ने बोला है कि health is your real wealth, यानी कि हम लोगों का जो शरीर है, ये शरीर ही हम लोगों का ऑलरेडी पहला और आखिरी संपत्ति है। जो रियल वेल्थ मतलब संपत्ति, ये हम लोगों का एक ही चीज है, वो है हम लोगों का ऑलरेडी ये हम लोगों का शरीर। ये जो हेडलाइन है, ये जो बात है health is your real wealth, मतलब मेरा स्वास्थ्य ही, मेरा ऑलरेडी शरीर ही मेरा पहला संपत्ति है। इंडिया का नहीं, ऑलरेडी सारा विश्व का या फिर सारा वर्ल्ड का सभी व्यक्ति या फिर सभी लोग ये बात को जानता है। लेकिन दोस्तों आज इंडिया का जो कंडीशन है, कंडीशन यही है कि ये बात को जानता तो है, लेकिन जो मानना, वो मानना का परसेंट बहुत कम है। क्यों? क्योंकि आज के डेट में ऑलरेडी हम लोग जानते हैं वेल्थ मतलब पैसा होता है और वेल्थ मतलब ऑलरेडी बांग्लो होता है, वेल्थ मतलब घर बाड़ी गाड़ी बहुत कुछ होता है। लेकिन वेल्थ मतलब ऑलरेडी हम लोगों का ये शरीर भी है, ये हम लोग ऑलरेडी भूलना शुरू कर चुके हैं। क्यों? क्योंकि आज के डेट में इंडिया में, ज्यादातर इंडिया में ऑलरेडी हेल्थ को ज्यादा प्रायोरिटी नहीं दिया जाता है, ज्यादा प्रायोरिटी दिया जाता है हम लोगों का ऑलरेडी पैसे को। जो हम लोगों का घर बाड़ी है, वो घर बाड़ी पैसा बांग्लो ये सब चीजों को ऑलरेडी ज्यादा प्रायोरिटी दिया जाता है। उसका एक जीता जागता उदाहरण क्या है, आज आप लोगों के सभी लोगों का घर में ऑलरेडी बच्चा होगा। आप लोग बच्चे को क्या सिखाते हैं कि बड़ा होके क्या बनना है, पुलिस बनना है या मास्टर बनना है या फिर आपको इंजीनियर बनना है या फिर आपको कुछ नौकरी करना है या फिर कुछ बिजनेस करना है, क्या बनना है, ये कुछ हम लोग सिखाते हैं।
लेकिन दोस्तों आज इंडिया में ऑलरेडी एक चीज का बहुत जरूरी है, वो है हेल्थ के बारे में भी सिखाने का। क्योंकि अगर हम लोग आज के डेट में इंडिया में हेल्थ के बारे में और हेल्थ के बारे में लोगों को नहीं सिखाएँगे तो क्या होगा, आगे जाके ऐसा भी दिन आएगा जहाँ पे ऑलरेडी बायोलॉजी ने बोला है कि 100 पूरी साल ऑलरेडी 120 इयर्स एक ह्यूमन बॉडी का आयु है, जीने का जो आयु है 120 इयर्स। और आज के दिन में ये 120 इयर्स में लोग जीता है लगभग 60 ईयर, 60। क्यों? क्योंकि ये जो 60 का माइनस हुआ है, ये माइनस होने का ऑलरेडी क्रेडिट हम लोगों को जाता है। क्यों जाता है? क्योंकि आज हम लोग ऑलरेडी सभी लोग बेस्ट है या फिर बिजी है किसके ऊपर? पैसे के ऊपर, गाड़ी के ऊपर, बाड़ी के ऊपर, कैसे हम लोगों को उन्नति करना है। जो उन्नति करेंगे हम लोग वो किससे करेंगे? ये शरीर से करेंगे। लेकिन ये शरीर अगर हम लोगों का ठीक नहीं होगा, अगर साथ नहीं देगा, देगा तो क्या होगा आगे जाके ऑलरेडी जो पैसा ये शरीर से खटा के ऑलरेडी रोजगार करेंगे हम लोग, वो पैसा खुद का फैमिली में ऑलरेडी भोग नहीं कर पाएँगे हम लोग। हम लोगों का ये पैसा कहाँ चला जाएगा? ये पैसा चला जाएगा ऑलरेडी हॉस्पिटल नर्सिंग होम में। तो जो जो ये हॉस्पिटल नर्सिंग होम में पैसा ना देना चाहते हो, आप लोगों के लिए प्रेजेंटेशन है, वो लोगों के लिए प्रेजेंटेशन ये नहीं है जो खुद को केयर नहीं करता है और खुद को ऑलरेडी आगे ठीक नहीं रखना चाहते हैं। तो दोस्तों मुझे लग रहा है सभी लोग जो जितना भी पार्टिसिपेंट्स हो आप लोग सभी लोग खुद को ऑलरेडी स्वस्थ रखना चाह रहे हो, तो इसीलिए आज ये मीटिंग में आप लोगों का उपस्थिति है। तो आज हम लोग बारीकी से जानेंगे ये हेल्थ को कैसे मेंटेन करना पड़ता है और क्या करने से ये हेल्थ ऑलरेडी हम लोगों को अच्छा खासा सर्विस प्रोवाइड करेगा। आज डब्ल्यू एच ओ का जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट आज बहुत ऑलरेडी हम लोगों का स्वास्थ्य के लिए ऑलरेडी बहुत हानिकारक हो गया है। क्यों? क्योंकि डब्ल्यू एच ओ जो बोल रहा है ये एक भावनीय विषय है। जैसे ऑलरेडी आज अगर इंडिया में 100 आदमी पकड़ेंगे तो 100 आदमी से ऑलरेडी 80 आदमी ऑलरेडी इलनेस में है। इलनेस मतलब ऑलरेडी डिजीज उन लोगों का हो चुका है या फिर होने वाला है। और जो 20 आदमी है वो लोग कोशिश कर रहे हैं कि वो लोग हेल्दी होने का या फिर स्वस्थ होने का। तो आज के डेट में ये जो हेल्दी और ये जो स्वस्थ होने का कोशिश कर रहा है, ये कोशिश हम लोगों का हो रहा है, लेकिन हम लोग ये कोशिश है नाकामयाबी हो रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोगों को अच्छा तरीके से जानना पड़ेगा ये कोशिश कहाँ पे हम लोगों को करना चाहिए।
आज के दिन में एक स्ट्रेजिटिक्स जो है वो है आज ऑलरेडी इंडिया में अराउंड 5000 इंडियन स्ट्रोक में सफर कर रहे हैं पर डे। पाँच हजार लोग ऑलरेडी पर डे क्या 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 हो रहा है इंडिया में ऑलरेडी स्ट्रोक में सफर कर रहे हैं पर डे। प्रतिदिन पाँच हजार लोग क्या है स्ट्रोक में सफर कर रहे हैं। ये बहुत बड़ा एक आंकड़ा है, क्योंकि आज वो स्ट्रोक का जो मात्रा है आपका घर पे या फिर घर का जो कॉलोनी है वो कॉलोनी में भी बहुत सारा लोग देखिए स्ट्रोक करके पैरालिसिस हो चुका है। उसके साथ साथ डायबिटिक्स यानी कि शुगर, आज शुगर का जो वृद्धि है, जो शुगर का जो मात्रा है ये इतना बढ़ चुका है जहाँ पे जाके ऑलरेडी हर साल इंडिया में लगभग आपका ऑलरेडी मिलियंस में मिलियंस में ऑलरेडी लोग ये डायबिटिक्स के ऊपर ऑलरेडी जोड़ित तो होते हैं। तो ये जो डायबिटिक्स है, ये डायबिटिक्स बहुत बड़ा एक आंकड़ा है, क्योंकि डायबिटिक्स ऑलरेडी इंडिया का राजधानी बन चुका है अभी। तो डायबिटिक्स इतना बड़ा ऑलरेडी खतरनाक हो चुका है आज के डेट में। कैंसर, ये जो कैंसर का जो प्रेडिक्शन है, ये प्रेडिक्शन भयावह है, क्योंकि आज के डेट में ऑलरेडी हम लोगों का इंडिया में ज्यादातर कैंसर ऑलरेडी में जूझ रहा है। ऑलरेडी महिला, जितना भी महिला है वो लोग ऑलरेडी कैंसर में जूझ रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोगों का इंडिया का जो प्रथा है वो प्रथा क्या है, ऑलरेडी जब बीमारी होगा तब देखा जाएगा। लेकिन दोस्तों जब बीमारी होता है तो हम लोग ऑलरेडी स्वस्थ नहीं हो पाते हैं। क्यों? क्योंकि बीमारी होने के बाद ऑलरेडी खुद को ठीक करना या फिर लोगों को ठीक करना ऑलरेडी हम लोगों के पास नहीं रहता है। क्यों? क्योंकि बीमारी होने के बाद जैसे आलू ऑलरेडी पहुँच जाता है ऑलरेडी पोका धरने पर, वैसे ही ऑलरेडी आलू को हम लोग ठीक नहीं कर सकते हैं, वैसे ही होता है हम लोगों का शरीर भी। अगर शरीर में बीमारी आ जाएगा मतलब हम लोगों का शरीर में क्या हुआ, ऑलरेडी पोका घुस गया। तो जहाँ पे जहाँ पे ऑलरेडी सर गया है वो जगह को ठीक करना नामुमकिन हो जाता है कभी कभार। तो इसीलिए आपका फैमिली में ऑलरेडी नामुमकिन जैसा कोई बात आए नहीं, उससे पहले अगर आप ऑलरेडी सुस्थ रखने का, स्वस्थ होने का ऑलरेडी कोशिश करेंगे तो क्या होगा, आगे जाके आपका जितना भी ऑलरेडी हेल्थ का कंडीशन है अच्छा रहेगा, और आपका जितना भी ऑलरेडी आगे जाके हेल्थ का कंडीशन खराब होने वाला है वो ठीक रहेगा दोस्तों। उसके बाद हम लोग जानेंगे आज ये जो मेडिकल इंडस्ट्री या फिर बहुत सारे इंडस्ट्री या फिर बहुत सारे लोग मैं बोलूँगा जहाँ पे इतना पैसा कमा रहा है ये हेल्थ के ऊपर, हेल्थ के ऊपर इतना पैसा कमा रहा है, ये जो डिजीज, ये जो रोग, ये जो हम लोगों का शरीर का जो प्रॉब्लम बोला जाता है, ये प्रॉब्लम हम लोगों के शरीर में होता क्यों है, इसको हम लोग जड़ से ऑलरेडी आज जानेंगे। और जब हम लोग जड़ से कारण को जान पाएँगे, उसके बाद क्या है उसका सोल्यूशन भी हम लोग निकाल पाएँगे। क्योंकि हर एक ऑलरेडी परिस्थिति का एक कारण होता है। अगर कारण को हम लोग जानेंगे या फिर पकड़ पाएँगे तो उसका सोल्यूशन भी निकाल पाएँगे। अगर कारण हम लोगों का पकड़ में नहीं आएगा तो सोल्यूशन कभी नहीं निकल के आएगा। तो आज देखिए हम लोगों का शरीर में डिजीज होने का बहुत सारा वजह है, लेकिन एक घंटे में ऑलरेडी ये सब कुछ वजह को डिस्प्ले करने का या फिर एक्सप्लेन करने का ऑलरेडी टाइम नहीं मिलेगा। इसीलिए मैंने कुछ मेजर कारण के ऊपर ऑलरेडी आप बातचीत करूँगा, क्योंकि ये सब मेजर कारण, जो मेजर कारण कारण के ऊपर आज हम लोगों का शरीर में डिजीज हो रहा है, वो मेजर कारण के ऊपर पहला जो है वो है वाटर पोल्यूशन। आज सभी लोग यहाँ पे मीटिंग में उपस्थित सभी लोग हम लोग जानते हैं कि पानी का या फिर जल का दूसरा नाम है जीवन, सभी लोग हम लोग जानते हैं। लेकिन दोस्तों आज जल का नाम ऑलरेडी जीवन नहीं रहा, आज जल और पानी जो है ऑलरेडी पूरा पूरी पोल्यूटेड हो गया है। और जहाँ पे जाके ये जल का और ये पानी का नाम हो गया, दूसरा नाम हो गया जीवाणु। क्यों? क्योंकि आज के डेट में हम लोगों का शरीर में जल से या फिर पानी से जो चीज चाहिए, जो एसेंशियल हम लोगों को ऑलरेडी मिनरल चाहिए, वो मिनरल हम लोगों को नहीं मिल पा रहा है। और उसके साथ साथ बहुत सारा ऐसे हार्मफुल products या फिर हार्मफुल ऐसा मेटल ऑलरेडी जल के साथ पानी के साथ हम लोगों का शरीर में ऑलरेडी जा रहा है, जहाँ पे जाके क्या हो रहा है, हम लोगों का शरीर का जो बैलेंसिंग पावर है वो बैलेंसिंग पावर क्या है, डिसबैलेंस हो रहा है। तो आज ये जो पानी है, ये पानी ऑलरेडी लगभग पोल्यूटेड हो चुका है दोस्तों। उसके बाद जो है वो है फूड पोल्यूशन, वो है फूड पोल्यूशन। आज सभी लोग हम लोग खाना खाते हैं, सुबह में, शाम को, रात को हम लोग खाना खाते हैं। ये जो खाना खाते हैं, खुद को एक बार जिज्ञासा करके देखिए आप लोग, ये खाना का खाने का उद्देश्य क्या है? ये खाना खाने का उद्देश्य कहीं ना कहीं खाना में जो न्यूट्रिशन छुपा हुआ है, प्रोटीन, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट, ये सब कुछ जो छुपा हुआ है, वो चीजों को, वो प्रोटीन विटामिन को ब्रेक करना ही हम लोगों का खाने का उद्देश्य है। लेकिन दोस्तों आज जो हम लोग खाना खा रहे हैं, वो खाने में ना हम लोगों को कोई एसेंशियल प्रोटीन विटामिन मिल रहा है, ना कोई हम लोगों को यहाँ पे अच्छा खासा ऑलरेडी यहाँ पे वस्तु मिल रहा है। जहां पे जाके हम लोगों को यहाँ पे मिल रहा है ऑलरेडी पॉल्यूटेड, जैसे कि यूरिया, सुपर फॉस्फेट, सल्फा, सुहागा या फिर बहुत सारा फॉर्मालिन या फिर केमिकल, हार्मफुल केमिकल, जो हार्मफुल केमिकल से हम लोगों का शरीर में नहीं ऑलरेडी पूरा परिवार का शरीर में ऑलरेडी घुस जा रहा है और उसके बाद पूरा परिवार को ऑलरेडी डिसबैलेंसिंग कर रहा है। क्यों? क्योंकि ये होने के बजाय ऑलरेडी हम लोगों का ही एक नतीजा है। क्यों? क्योंकि ये जो कुछ हम लोग कर रहे हैं ये हम लोगों को ही ऑलरेडी भुगतना पड़ रहा है। जैसे यहाँ पे देखिए ऑलरेडी बॉयलर का मीट रखा हुआ है, तो बॉयलर का जो मीट में ऑलरेडी मिलता है ये बहुत बड़ा एक हार्मफुल केमिकल है जो लोगों के शरीर में जाके किडनी का डैमेज कर देता है। और ये जो किडनी डैमेज होता है तब जाके लोग क्या करता है, ऑलरेडी ये किडनी का डैमेज लेके ऑलरेडी डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर के पास जब जाता है और डॉक्टर जब परीक्षण करता है तब जाके क्या होता है, ऑलरेडी इनका किडनी लगभग थ्री परसेंट ऑलरेडी खत्म हो चुका है। तो दोस्तों हम लोगों को डिजीज होने का अपेक्षा या फिर अपेक्षा नहीं करना है या फिर हम लोगों को वेटिंग नहीं करना है डिजीज होने के पहले ही, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी सभी लोग यहाँ पे जानते हैं जो हम लोग खान पान ले रहे वहां से डिजीज ऑब्वियसली होना चाहिए या फिर होगा ही होगा। तो अगर हम लोग सभी लोग जानते हैं कि डिजीज होगा ही मुझे, तो क्यों क्यों ना हम लोग ऑलरेडी पहले से ही ऑलरेडी सजग हो जाए, पहले से ही ऑलरेडी प्रिवेंशन हो जाए कि हम लोगों का जो डिजीज आ रहा है वो डिजीज को ऑलरेडी प्रिवेंट करने के लिए वो क्या है हम लोगों को करना चाहिए। फॉर्मालिन यूज हो रहा है हम लोगों का खाना में। अच्छा, जो हम लोग फिश खाते हैं, असम गवर्नमेंट ने ऑलरेडी ये फिश को बैन भी कर दिया था। तो आज देखिए ये फिश जो चालानी फिश है, ये चालानी फिश ऑलरेडी हम लोग खा रहे हैं। ये चालानी फिशों से जो आज केमिकल मिल रहा है हम लोगों को, ये केमिकल हम लोगों का शरीर में जाके ऑलरेडी हार्मोनल ब्लॉकेज कर रहा है, बहुत सारा डिसबैलेंसिंग कर रहा है। और ये डिसबैलेंसिंग के वजह से हम लोगों का इतना बड़ा बड़ा ऑलरेडी डिजीज हो रहा है जो हम लोगों का मेडिकल इंडस्ट्री में जाने के बाद भी सॉल्यूशन नहीं हो रहा है हम लोगों का। आज एयर पॉल्यूशन इतना बढ़ गया है जहां पे इंडिया में ऑलरेडी कलकत्ता, मुंबई, ऑलरेडी आपका जो दिल्ली है वहां पे आप लोग अगर जाएंगे तो आप देखेंगे ऑक्सीजन मास्क लेकर लोग ऑलरेडी शहर में घूम रहे हैं। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी शहर का जो वातावरण है, जो एयर है, वो पॉल्यूटेड हो चुका है दोस्तों। लाइफस्टाइल बहुत बड़ा एक चीज है और बहुत बड़ा एक कारण है हम लोगों का शरीर में डिजीज होने के लिए, क्योंकि आज जितना पॉइंट्स ऑलरेडी आगे आप लोगों को दिखाया, food pollution, air pollution, water pollution, उससे ज्यादा ऑलरेडी खतरनाक हो चुका है ये लाइफस्टाइल हम लोगों का। क्योंकि आज का दिन में ऑलरेडी इतना लाइफस्टाइल हम लोगों का खतरनाक हो चुका है जहां पे जाके हम लोग खुद का खाई में खुद का खाई में ऑलरेडी खुद गिरते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आज जो लाइफस्टाइल हम लोग बिलोंग कर रहे हैं, ये लाइफस्टाइल टोटली ऑलरेडी लोगों के लिए विपरीत है, जीने के लिए विपरीत है, डिजीज के लिए ये विपरीत है टोटली। तो हम लोगों का ये लाइफस्टाइल को थोड़ा मेंटेन करने का कोशिश करना पड़ेगा। आज ये लाइफस्टाइल के ऊपर ऑलरेडी मैं कुछ बोलना चाहूंगा, जैसे कि रेडिएशन ऐसा बहुत एक खतरनाक चीज है जहां पे जाके ऑलरेडी ग्लोबल वार्मिंग का हो रहा है। और ये ग्लोबल वार्मिंग होने की वजह से बंगाली से इसको विश्व उष्णायन भी बोला जाता है, जहां पे ऑलरेडी जो सन है या फिर जो सूर्य है, वो सूर्य का जो रोशनी होता है, वो रोशनी से जो ऑलरेडी हार्मफुल आपका रेडिएशन निकल के आ रहा है, उससे क्या है ऑलरेडी बहुत सारा लोगों का शरीर में जाके सेल डैमेज हो रहा है। और ये सेल डैमेज होते होते एक दिन क्या है, हम लोग सभी लोग कैंसर के ऊपर ऑलरेडी पड़ते जा रहे हैं, पड़ते जा रहे हैं, पड़ते जा रहे हैं। और इसका आज वजह हम लोग ही है, क्योंकि इंडिया का जो पॉपुलेशन है वो बहुत बढ़ चुका है। आज इंडिया का पॉपुलेशन चाइना से भी ज्यादा हो चुका है, क्योंकि आज चाइना ऑलरेडी इंडिया का पॉपुलेशन से कम है। इतना दिन पहला जो पॉपुलेशन कंट्री था वो है चाइना था, लेकिन आज के दिन में ऑलरेडी पहला कंट्री जो है पॉपुलेशन के वाइज में वो है आपका इंडिया, क्योंकि हम लोग इतना बढ़ चुके हैं जहां पे जाके हम लोगों का जो खाना है हम लोग इतना पोल्यूटेड कर चुके हैं, जहां पे हम लोग ऑलरेडी खुद का खाई में खुद गिरते जा रहे हैं हम लोग। मेडिसिन साइड इफेक्ट ये बहुत बड़ा एक पार्ट है, ये बहुत बड़ा एक बात है, क्योंकि आज मैंने बहुत सारे डॉक्टर्स को देखा, उनका फैमिली में वो लोग कभी ऑलरेडी मेडिसिन को नहीं खिलाता है, लेकिन हम लोग ऑलरेडी जो लोग डॉक्टर के फैमिली में फैमिली से बिलोंग्स नहीं करते हैं और मेडिसिन के ऊपर कोई नॉलेज नहीं रखते हैं, हम लोग क्या करते हैं, एक एसिडिटी होने पर हम लोग ऑलरेडी एसिडिटी का टेबलेट खाते हैं, और हम लोगों का सिर दुखने पर हम लोग ऑलरेडी सिर दुखने का मेडिसिन खाते हैं, और बॉडी में पेन होने पर ऑलरेडी पेन होने का मेडिसिन हम लोग खाते हैं दोस्तों। तो ये जो पेन होने का मेडिसिन खा रहे हैं, ये भी एक डिजीज का हम लोगों का वजह है। क्यों? क्योंकि शरीर में जीने के लिए अच्छे तरीके से कोई मेडिसिन का जरूरत है ही नहीं, क्योंकि जो मेडिसिन है वो हार्मफुल चीजों से बनाया जाता है, जैसे आपका लीड, कैडमियम, आर्सेनिक, बहुत ऐसा कुछ चीज होता है जो हम लोगों का शरीर में जाके ऑलरेडी शरीर को डिसबैलेंसिंग करता है या फिर डिजीज को बुलावा देता है। ये बहुत बड़ा एक कारण है ये मेडिसिन। इसीलिए आज इंडिया का परिस्थिति ये जो पिक्चर दिया गया है, ये पिक्चर के जैसा हो गया है। जो आज मेडिसिन ऑलरेडी ले रहा है, देखिए काल जाके ऑलरेडी उनको रात दिन भर मेडिसिन देना पड़ेगा, क्योंकि मेडिसिन आपका धीरे धीरे बॉडी का जो है सेल को डैमेज कर देगा या फिर डिस्ट्रॉय कर देगा आपका सेल को, जहां पे जाके आप क्या है ऑलरेडी शरीर का जो बैलेंस है वो बैलेंस खो देंगे आप। और जब बैलेंस खो देंगे तब इम्यूनिटी पावर आपका डाउन हो जाएगा, और जब इम्यूनिटी पावर डाउन हो जाएगा तो कहीं ना कहीं आपका शरीर क्या हो जाएगा, ऑलरेडी निस्तेज हो जाएगा। और निस्तेज होने का मतलब क्या है, आपका शरीर में डिजीज एंट्री लेने का।
उसके साथ साथ आज सॉल्यूशन के बारे बारे में भी हम लोग जानेंगे, क्योंकि सॉल्यूशन ही हम लोगों का आज का टॉपिक है। आज देखिए, डॉक्टर के ऊपर डिपेंडिंग करके जो लोग आज यहाँ पे जी रहे हो या फिर इंडिया में जी रहे हो, आप लोगों को पता होना चाहिए डॉक्टर भी ऑलरेडी खुद का डिजीज को क्योर नहीं कर सकता है। क्यों? क्योंकि डॉक्टर का पास कोई अमृत है नहीं, डॉक्टर के पास जो है वो है मेडिसिन, और मेडिसिन से कोई रोगों का और कोई ऑलरेडी डिजीज का क्यूरिटी नहीं होता है। ऑलरेडी मेडिसिन से क्या होता है, ऑलरेडी टेम्पोररी जो ट्रीटमेंट होता है वो ट्रीटमेंट होता है मेडिसिन से, कोई सॉल्यूशन ऑलरेडी नहीं होता है दोस्तों। उसके साथ साथ हम लोग आज जानेंगे बेनिफिट वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड का एक अनोखा और एक बेहतरीन प्रोडक्ट के बारे में, जिसका नाम है बेनिफिट निजिला प्रो। आज ये जो बेनिफिट निजिला प्रो है, आज ऑलरेडी इंडिया में बहुत सारे लोगों का बालों का समस्या है और बहुत सारे लोगों का आज ऑलरेडी कम उम्र में ऑलरेडी बाल छिड़ते झड़ते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आज के डेट में ये जो हम लोगों का इंडिया का जो पॉपुलेशन है जहां से इतना बढ़ रहा है, उसके साथ साथ क्या है ऑलरेडी ये हम लोगों का स्किन का या फिर ये बालों का या फिर हम लोगों का शरीर का बहुत सारा डिसबैलेंसिंग ऑलरेडी होते जा रहा है। तो निजिला प्रो जो है, ये निजिला प्रो एक बेहतरीन एक फॉर्मुलेशन है जहां पे ऑलरेडी 120 कैप्सूल हम लोगों को मिलता है और ये ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट लेके बनाया गया है, जो हम लोग यहाँ पे ऑलरेडी कालो मेथी भी बोल सकते हैं इसको। ये कालो मेथी से ऑलरेडी लेके ये एक्सट्रैक्ट को लेके इसको बनाया गया है और ये प्रोडक्ट, ये जो फॉर्मुलेशन है ऑलरेडी टोटली साइंटिफिक तरीके से बनाया गया है, जहां पे जाके आप लोगों को अगर ये खाने से, अगर आप लोग खाएंगे तो बहुत सारा प्रॉब्लम से ऑलरेडी सॉल्यूशन आप, आप लोगों का मिल जाएगा। उसके साथ साथ है बेनिफिट वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड का एक अनोखा प्रोडक्ट, वो है आपका वेट लॉस सपोर्ट। आज आ, आप सभी लोग जानते हो इंडिया में वेट लॉस का ऑलरेडी वेट का कितना प्रॉब्लम है। हर किसी को देखिए ऑलरेडी मॉर्निंग में उठ रहे और दौड़ ऑलरेडी व्यायाम कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि वेट का प्रॉब्लम है, किसी का शुगर का प्रॉब्लम है, किसी का किसी का वेट का प्रॉब्लम है। लेकिन दोस्तों आज already benefit wellness private limited ने एक बहुत अच्छा और अनोखा एक प्रोडक्ट ऑलरेडी यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है, जो है ऑलरेडी वेट लॉस सपोर्ट, जो हम लोगों का शरीर में जो हम लोगों का शरीर में फैट ऑलरेडी बढ़ते जा रहा है वो फैट के ऊपर काम करता है। और एक प्रोडक्ट है जो है already benefit wellness private limited का बेनिफिट एक्वा बूस्टर। इसके बारे में जितना ही बोलूं उतना ही कम है, क्योंकि आप लोगों को मैंने बोला था कि पानी का कितना दिक्कत हो रहा है हम लोगों का इंडिया में। तो दोस्तों ये जो पानी का दिक्कत है, ये दिक्कत को खत्म करने के लिए ऑलरेडी ये प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस किया गया है, क्योंकि ये प्रोडक्ट ऑलरेडी टीडीएस मात्रा के ऊपर काम करता है और पीएच मात्रा के ऊपर काम कर, करता है। जो पीने का पीने लायक पानी है, जो पीने का पानी है, वो पीने का पानी में जो पीएच हम लोगों को चाहिए वो पीएच ऑलरेडी हम लोगों का पानी में ऑलरेडी नहीं है या फिर ज्यादा हो रहा है, इसीलिए हम लोगों का शरीर में बहुत सारा डिसबैलेंसिंग आ रहा है। तो आज ये जो अ, अनोखा product Benefit Wellness Private Limited का एक्वा बूस्टर, ये एक्वा बूस्टर जब हम लोग यूज करेंगे घर में तो क्या होगा, ये जो पानी है हम लोगों का, ये पानी को हम लोग ठीक कर सकते हैं यहाँ से। तो आज हम लोग यहाँ पे जानेंगे थोड़ा बहुत ये पीएच का मात्रा पीने लायक जो पानी है उसमें कितना होना चाहिए। तो दोस्तों पीने लायक जो पानी है वो पीने लायक पानी में ऑलरेडी पीएच का मात्रा होना चाहिए सेवन। ये जो सेवन, ये इसको बोला जाता है न्यूट्रल, जैसे कि बाइक में न्यूट्रल होता है ऐसे न्यूट्रल बोला जाता है। तो आज के दिन में ऑलरेडी ये जब एक्वा बूस्टर प्रोडक्ट जब आप लोग घर में यूज करेंगे तो आपका पानी का पीएच क्या होगा, ऑलरेडी लेवल ठीक रहेगा और आपका समस्या जो है पानी के ऊपर वो खत्म हो जाएगा। और ये जो हम लोगों का बेनिफिट वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड का ये जो एक्वा बूस्टर है, ये एक्वा बूस्टर ओनली फॉर पानी के ऊपर ही नहीं काम करता है, ये हम लोगों का ऑलरेडी मसल्स के ऊपर भी काम करता है, ऑलरेडी हैंगओवर के ऊपर भी काम करता है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऑफिस में काम करते हैंगओवर में ऑलरेडी जूझता है। तो ये जो हैंगओवर काटाने का जो प्रॉब्लम है, माने सोल्यूशन है, वो हम लोग ये पानी से भी कर सकते हैं। तो ये जो टॉक्सिक हम लोगों का बॉडी है या फिर जो हम लोगों का ये टॉक्सिन है बॉडी में, वो टॉक्सिन को भी ये क्या करता है, बाहर निकालता है। उसके साथ साथ ज्वाइंट केयर, ज्वाइंट केयर आज इंडिया में बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ऑलरेडी सभी लोगों को ये चाहिए। क्यों चाहिए? अठारह साल के ऊपर जितना लोग है सभी लोगों को चाहिए। ज्यादा करके ऑलरेडी जिनका उम्र ऑलरेडी तीस साल से ऊपर हो चुका है या फिर होने जा रहा है, उन लोगों को खास करके चाहिए ही चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि आज हम लोगों का शरीर में जब उम्र होता है हम लोगों का, तो शरीर की उम्र होने के साथ साथ ऑलरेडी हम लोगों का शरीर में बहुत सारा एसेंशियल कैल्शियम।